दोस्तों नमस्कार, जय शिव शंभू। कहते हैं कि किस्मत करवाती है कठपुतली का खेल जनाब, वरना ज़िंदगी के रंगमंच पे कोई भी कलाकार कमज़ोर नहीं होता। मिट्टी के दीपक सा है ये जीवन, तेल ख़त्म खेल ख़त्म। ज़िंदगी का बस इतना सा फसाना होता है कि यहाँ लोग ज़िंदगी बनाने के चक्कर में जीना ही छोड़ देते हैं। इंसान चाहे कितना सफल व्यापारी क्यों ना बन जाए, तकलीफ़ें बेच नहीं सकता और सुकून खरीद नहीं सकता। किरदार ऐसा होना चाहिए कि तालियां बजे, चेहरे पे तालियां कभी नहीं बजती हैं, इंसान के किरदार पे तालियां बजती हैं। जितने बड़े बड़े पे भी एक्टर हैं, इनके किरदारों पे ही हम तालियां बजाते हैं, इनके चेहरे पे मुखौटे पे नहीं जाते हैं। क्योंकि मुखौटा और चेहरा तो अगर एक अच्छा सा जो बुलडॉग होता है कुत्ता, अगर उसको शेर का अगर मुखौटा पहना दोगे तो शेर जैसा दिखेगा। लोमड़ी को अगर शेर की खाल पहना दोगी तो कुछ समय के लिए लोमड़ी शेर जैसा दिखेगी। लेकिन जब किरदार की बात आएगी, कुत्ते के किरदार की बात करेंगे तो जैसे ही वो जबान खोलेगा तो पता चल जाएगा कि हमें ये कुत्ता है। और जैसे ही भेड़िए के किरदार की बात आएगी तो जैसे ही वो जबान खोलेगा अपने कर्म से पहचाना जाएगा कि ये भेड़िया है। लेकिन शेर के जब किरदार की बात आएगी तो शेर दहाड़ता है और शेर के किरदार का हमें पता चल जाता है। तो यही होता है कि किरदार में हमेशा तालियां बजती है। दोस्तों अमीरी ऐसी होनी चाहिए कि उसमें गरीबी हो। अगर हमें अपना स्टैंडर्ड ही दिखाना है, बहुत सारे लोग स्टैंडर्ड की बात करते हैं, यार भाई तुम फॉर्च्यूनर मर्सिडीज़ कोई भी गाड़ी में घूमते होगे, अपने लिए घूमते हो, हमारे लिए नहीं घूमते हो। किसी गरीब के लिए वो कोई मायने नहीं रखता है। अगर Ameeri ho to ratan tata jaisi हो, जो टाटा कंपनी के मालिक हैं। रतन टाटा जी ने अपनी संपत्ति का 60% जो पार्ट है वो गरीबों में दान कर दिया, आप सब लोगों को पता होगा। अभी रतन टाटा जी ने एक स्कीम निकाली थी जो कोविड की वजह से पूरा दुनिया पूरा देश परेशान है। रतन टाटा जी ने कोविड के दौरान जो भी उनके एम्प्लॉय थे, जिनकी भी कोविड के दौरान डेथ हो जाती है, उनके परिवार को उनके रिटायरमेंट तक 60 साल तक पूरी तनख्वाह दी जाएगी। तो किरदार हो और जीवन हो तो रतन टाटा जी जैसा। रतन टाटा जी ने हमारे लिए कुछ नहीं किया है, लेकिन उनका किरदार ऐसा है कि उनका नाम आते ही दिल में एक अलग ही खुशी होती है, अलग ही उनके लिए दुआएं निकलती हैं। तो किरदार ऐसा होना चाहिए, Ameeri ho to ratan tata jaisi. ऐसी नहीं है कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि तुम्हारा स्टैंडर्ड ऐसा है। भाई साहब मर्सिडीज, फॉर्च्यूनर, अच्छा एप्पल का फ़ोन चलाने से, अच्छे रूम में रहने से कोई किरदार बड़ा नहीं हो जाता किसी का। तुम्हारा स्टैंडर्ड तुम तक ही होगा, लेकिन तुम्हारे स्टैंडर्ड से किसी गरीब का भला नहीं हो रहा है। तो अपना किरदार अच्छा रखो। तो जो लोग मेरी ये वीडियो को समझ रहे होंगे तो दोस्तों किरदार अच्छा होना चाहिए, तभी तालियां बजेंगी, चेहरे पे कभी तालियां नहीं बजती हैं। Thank you so much.